पुसकार दोस्तों, अपना देश चैनल में आप सबी का हार्दिक स्वागत है दोसों धन तेरस के दिन ना केवल अपार धन संपदा पाए जा सकती हैं बलकि आप सेहत और सौभागे का वर्दान भी पा सकते हैं कार्थे कृष्रे त्रयोदसी पर जब ग्रहों नक्षत्रों का अद्पुस संयों बनता है तब होती है धन तेरस की पुजा इससे प्रसन होते हैं कुभेर और धन संपद्य वेवव का परदान देते हैं यह वो पुजा है जिसे देवताओं के व्यद्य धनवंतरी आद्रोकि का सुख प्रदान करते हैं और यम देव अकाल मृत्यों के भैकार नाश करते हैं इस दिन भगवान धनवंतरी का जन्मुवात जो की समुत्र मंधन के दौरान अपने साथ अमृत का कलश और आयूर वेद लेकर प्रकट हुए थे इसी कारण भगवान धनवंतरी को आउशदी का जनक कहा जाता है ऐसी माननेता है कि भगवान धनवंतरी की पूजा करने से किसमत चमक जाती है लेकिन दोस्तों सर्फ पूजा करने से नहीं होगा पूजा शुरू करने के पहले आपको अपने घर को माल लक्षमी के आगमन के लिए तयार करना होगा इसके लिए आपको अपने घर को अच्छे से साफ करने के बाद में सू सज्जित कर लेना है और साथ ही दोस्तों जब सफाई कम्ट्रीट हो जाए उसके बाद में आप पूरे घर में नमक मिले पानी से पोचा लगाए है या लगवाएं तकि घर की नेगेटिव एनरजी दूर हो जाए क्योंकि जब दिवाली के सफाई होती है तो घर में जो नेगेटिव एनरजी होती हो पूरे एन्वार्मेंट में फैल जाती है तो उसकी एफेक्ट को दूर करने के लिए आप नमक का पोचा लगाएं और साथ ही थोड़ा कपूच हो भी जला ले उसके बाद दोस्तों आपको तैयार करना है अपने घर की में गिट को जो की पॉजिटिव एनरजी को घर में लाता है और इसके लिए आपको घर को बहुत सुन्दर सा साफ करने के बाद सुन्दर से तोरण से बंदन वार से सजाना है और दोस्तों फेंसी बंदनवार से आप सजाएं, बहुत अच्छा लगता है लेकिन साथ ही, आप उस दिन आम के पत्तों की बंदनवार अवश्य बनाए, आम के बंदनवार लगाने से घर में पॉजिटिव एनरजी आती हैं, घर में नेगेटिव एनरजी प्रवेश नहीं कर पाती है, इसके साथ ही दोस्तों, आपको रंगोली जो है वो अवश्य ही बनाने हैं, आप घर के बाहर, मेंगेट के बाहर जो वो रंगोली बनाएं, उसके साथ ही घर की पूचा घर के पास में रंगोली बनाएं, और घर के नोर्थ जोन में उत्तर दिशा में आप रंगोली अवश्रे बनाएं और अवश्रे बनाएं और साथी प्लस रंगोली में नीली और हरे रंग का इस्तिमाल करें जो उत्तर दिशा में आप रंगोली बनाएं उसमें आप नीली और हरे रंग का इस्तिमाल करें इस तरह से बनाईवी रंगोली बहुत ही शुब रहती है अब हम जानते दोस्तों कि इस पूजा के लिए हमें क्या-क्या सामान की आफशकता होगी इस पूजा के लिए हमें चाहेंगे अक्षत यानि की भीना टूटी हुए चावल, रोली, अस्ट्र गंध, धूप, अगरबती, घी का दिपकुर दोस्तों ध्यान रहे गर आप गाई के शुद्ध घी का इस्तिमाल करेंगे तो वो और भी अच्छा रहेगा उसके साथ ही कपूर, जनेव, मोली, इत्र, पंचामरत, पंचामरत आप तयार कर लीजेगा दूद, तही, घी, शेहद और चीनी को मिलाकर पूश्प जो है वो आपको लेने हैं गेंदी की, गुलाब के और कमल के सिक्के, आप चांदी के सिक्के जो नए पर्चिस की हों, उनको पूजा में रख सकते हैं उसके लाँ जो पूराने सिक्के हों घर में, उनको भी साफ करके आप पूजा में अवश्रे रखें मीठा पान है वो आप अवश्र बनवा के रखें मीठे पान में आप एक जिसका ध्यान लखें उसमें सुपारी या कत्थे का इस्तिमाल बिलकुल भी नहीं होना चाहिए उसके साथ ही आपको पूजा में रखने है रितुफल रितुफल में होंगी सेव, केला और अनाल ये विश्री स्तह होने ही चाहिए आप पांश प्रकार के फल भी रख सकते है उसके साथ ही लॉंग, एलाइची, गुगल, धुग देने के लिए शुद्ध जल उसके लिए आप गंगा जल भी इस्तिमाल कर सकते हैं आचमनी आपको चाहिएगी आचमन के लिए मिट्टी का हाती, पीतल का कलश अगर आपके पास पीतल का कलश नहीं है तो आप दांबे का या फिर मिट्टी का कलश भी उसकर सकते हैं अदरवाई उस धन तेरस के दिन पीतल का कलश करिदना भी शुब होता है नया भी पर्जिस कर सकते हैं पूजा में रखने के लिए धर्वंतरी जी का फोटो अमें लगेगा लक्षमी जी गनेश जी की फोटो चाहिएगी कुबेर का फोटो लगेगा चंदन गुड सफेद बर्फी तिलकी रेवडी तिलकी मुरमे के मुरमे के लड़ो लगेगे उसके जरूर से डालना है तो दोस्तों ये सारे तैयारी आप पूजा शुरू करने के पहले ही कर ले और एक जगह खटा करके आप रख ले और दोस्तों आप जहां तक संभव हो ये पूजा आप घर के उत्तर दिशा में करें और वहीं पर आप ये सारे समगरी है वो रखकर खटा कर लें दोस्तों हम आपके लिए लाएंगे नए नए वीडियो धन तेरस से रिलेटेड दिवाले से रिलेटेड वो कोई भी इंफरमेशन आपकी मिस नहीं हो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथी घंटी के बटन को भी दबा लीजेगा ताकि चै इस दिन लाले गुलावी कपड़े पैनना बहुत ही अच्छा रहता है पूजन में सबसे पहले गरेश जी लक्षमी जी और उसके बाद कुबेर की पूजा करेंगी और उसके बाद धनवंतरी की पूजा होगी गरेश सारी बाधाईं दूर कर देंगी माल लक्षमी धन जाओं को है उच्वाकि पर विराज मान करने उसके बाद घी का दीपक जलाएं अब हम सबसे पहले भगवान गनेश की पूजा करेंगी भगवान गनेश की पूजा के लिए सबसे पहले हम जान्दी या तांबे की आच्छमनी से जल का आच्छमन करेंगे दोसना आप कभी कोई भी पूजा या मंत्र का उच्चारन करें उसके पहले आप शुद्धी जरूर करें जल शुद्धी अवश्र करें उसके लिए आप आच्छमनी से हाथ में तीन बार जल लेके आच्छमन करें उसके बाद ही आप पूजा शुरू करें आच्छमन करने के बाद में आपक भगवान को पुश्प अर्पित करनी और जल का आश्मन करना है और उसके बाद में आपको तीन बार जल के छीटे देते विए मंत्र बोलना है पाध्यम अर्ग्यम आश्मनियम समर्पयामी उन्हें मंत्र बोलते विए आपको जल के छीटे देने है और उसके बाद में आपको भगवान गनेश के चित्र के सामने जल के चीटे देते वे स्नान कराने के लिए आपको मंत्र बोलना है स्नानार्थे जलम समर पयामी और उसके बाद में भगवान गनेश को पंचामरत से स्नान कराना है और इसके लिए आपको मंत्र बोलना है पंचामरतम स्नानार्थे पंचाम पंचाम्रत समर्पयामी और उसके बाद में आप पंचाम्रत से स्नान करवाएं फिर शुद्ध जल से स्नान कराने के लिए आप मंत्र बोलें पंचाम्रत स्नानांते शुद्धोधक स्नानम समर्पयामी और जल से स्नान करवाने के अब आप गनेश्री को स्वच्छ करें हो उसक इसके बाद में आप मंत्र बोलें वस्त्रम समर पयामी और भगवान गनिश को आप जनेवु अरपित करें, इसके बाद में आप गंधम समर पयामी और इसके बाद में अस्ठ गंध है, उसका आपको चढ़ाना है गनिशी को, उसके बाद में अक्षितान समर पयामी बोलते वे भगवान गणेश पे आपको चावल जो है वो अर्पित करने है उसके बाद में पुश्पम समर पयामी आप फूल जड़ाएं धूपम आग्या पयामी अगरबती ये धूपती है वो जलाएं धीपकम दर्श्यामी जलतीवी दीपक की पूजा करे फिर उसी से आर्थी घुमाएं नेवेद्यम समर पयामी नेवेद्य के लिए भगवान गणेश को गुड़ का भोग लगाएं और साथ इवनका प्रिये भोग मोदग भी आप भोग में लगा सकते हैं आश्मनियम जलम समर पयामी और अपने आसन के आसपास आपको पानी छोड़ देना है उसके बाद रितुफलम समर पयामी आप फल चड़ाएं और फल के चारों तरफ पानी का घुमाओ कर दें अब भगवान गणेश को के लिए अर्पित करें तामबुलम समर पयामी बोलते भगवान गणेश को आप मीठा पान जुए वो अर्पित करें और बाद में पूजा के बाद में ये पान जुए परिवाद प्रशाद की रूप में ग्रहन करें दक्षिना समर पयामी आप चांदी के सिक्के जो आपने खई दें उनमें से कुछ सिक्के आप जो पूजा के दूसर सिक्के उनमें से कुछ सिक्के भगवान गणेश के सामने चड़ाएं पिर करपूर निरान जरम दर्श रियामी और ये बोलते भी कपूर चलाकर भगवान गणेश की आर्थी करें और पूरी आर्थी पूजा करने के बाद में सबसे इंपोर्टिन चीज है शमायाशना दोस्तों हमें कितना भी ज्ञान लेलों कहीं न कहीं कोई गलती होने का चांस रहता है इसलिए हर पूजा के बाद आप शमायाशना अवश्र करें उसके लिए मंत्र बोले आवहनम नजानामी नजानामी तवार्चनम पूजाम चेवन जानामी शम्यताम परमेश्वर और इस तरह से शमायाशना करते विए भगवान गणेश को प्रणाम करें और उसके बाद आप भगवान गनेश के गनपती ओम गनपती देवाई नमा इस मंत्र का यथा शक्ती जो है वो जाब करें मंत्र फिर से मैं बोल देती हूं ओम गनपती देवाई नमा तो इस तरह से आपको भगवान गनेश की पूजा करनी है भगवान गणेश के बाद में आपको पूजा करनी है मा लक्षमी की मा लक्षमी की पूजा का पैटर्न वो सेमी रहेगा जिस तरह से जिस स्टेप में आपने भगवान गणेश की पूजा की है उसी स्टेप में आप मा लक्षमी की पूजा करेंगे फर्क किये रहेगा कि जनेव के स्थान पे आपको माता को मोली अर्पित करना है फर्द में आप महालक्ष्मी को अनार अर्पित करेंगे और भोग में माक लक्ष्मी को खीर अर्पित करेंगे और पूजा करने के बाद में आप मंत्र बोले ओम श्रीय नमह या ओम एम श्री महालक्षमे नमह मंत्र का भी आप जाप कर सकते हैं दोस्तों और इसके बाद में आपको महालक्षमी का यह जाप करने के बाद में महालक्षमी से भी शमायाशना करने और बोलना है और इस तरह से माल लक्षमी से भी शमय आशना करें और अपनी कृपा दर्ष्टी के लिए प्रात्ना करें माल लक्षमी की पूजा के बाद में आप भगवान कुवेर की पूजा करेंगे भगवान कुबेर की पूजा भी आपको उसी तरीके से करनी है जिस तरह से आपने भगवान गणेश और माल लक्षमी की पूजा की थी और कुबेर का ध्यान करते वे आपको मंत्र बोलना है ओम यक्षाय कुबेराय वैश्रमनाय धन धान्या धी पतै धन धान्या सम्रदि में देही दापई दापई स्वाहा इस मंत्र से भगवान कुबेर का ध्यान करते वे आपको उनकी पूजा अचना करनी है और पूजा करने के बाद में कुबेर मंत्र ओम कुबेराय नमा का आपको यथा शक्ति जाब करना है कुबेर के बाद में आपको भगवान धन्वंत्री की पूजा करनी है इसके लिए आप हाथ में अक्षत लेकर भगवान धन्वंत्री का ध्यान करें और उसके बाद में बूले देवान कृष्णान सुर्ष संगिनी पिडितांगान दिस्टवा दयालूर मितम विप्रितु कामः पायोधी मंतन विधो प्रकटो भवधो धन्वंत्री सेब भगवान वता सदानः ओम धन्वंत्री देवाय नमः इस तरह से मंत्र का उच्चारन करके आप भगवान धन्वंत्री के शोड़ो शोपचार पूजा करें और पूजा करने के बाद में भगवान धन्वंत्री का मंत्र ओम धन्वंत्राय नमा का जाब करें और पूजा पूर्ण होने के बाद आप धन्वंत्री जीसे प्रात्ना करें ही आहिरवेद के जनक धन् प्रदान करें, हमें से परिवार, आरोग्य का वर्दान प्रदान करें और इस सब पूजा होने के बाद में अंत्मी, माललक्ष्मी, कुबीर, प्रगवान गणिश, उमिट्टी के हाती, धनवंत्री जी का सब का पूजन एकसाथ करें आर्थी करें और उसके बाद में गूगल की आप धूप चलाएं इस तरह से आपको धन तेरस की पूजा करनी है आप ये पूजा शुब मूरत में करें जिससे आपको इस पूजा का अधिक से अधिक लाव मिल सकें दोस्तों श्रमा याशना करना बिलकुल ना भूले ताकि किसी भी मंत्र की उच्चारण में या किसी स्टेप की करने में अगर कोई गलती हो जाए तो भगवान हमीं श्रमा करें उसके साथ ही दोस्तों धन तेरस को दीपदान करने का भी विदान है और इसके लिए धन तेरस की श्रम को प्रदोश काल में अपने घर के मुख्य दर्वाजे पर अनकी धेरी पर दोनों तरफ आपको दीप चलाना है और उसके लिए दोस्तों आपको तयारी जो हो किस तरह से करनी आपको एक प्लेट लेनी है उसमें आप एक स्वास्थिक बना लें स्वास्थिक के ऊपर कुछ चावल डाले और उसके उपर आटे का या कच्छी मिट्टी का एक चों मुखा दीपक अप ले ली और उसमें लंबी बाती जो हो उस तरह से डाल। दे कि चार बाती यह उसमें जैल पाएं और उस तरह से दीपक को तयार करनी के बाद में आपको दीपक की पूझा करनी है अब दीपक को पूझा करने के साथ में आपको साउथ फिसिंग बैठना है दक्षिन की तरफ मुख करके बैठना और बोलना है ये मंत्र बोलके आपको दीपक की पूझा करनी है और दीपक में आपको एक कोड़ी डालनी है साथ ही यम्राज को प्रसंद करने के लिए उसमें आपको सफेद बर्पी तिल की रेवडी या तिल के मुर्मुरे के लड़ो केला और एक ग्लास में पानी जो हो आप दीपक के पास में रखें और इस तरह से सभी चीज़ों को अर्पित करके उसमें एक कोड़ी डाल दे और पूझा करके आप प्रात्ना करें कि ही यम्राज हमारे घर को ऐसमें म्रत्यू से बचाएं हमारे ब्रे परिवार की रक्षा करें और उसके बाद मैं आपको मंत्र बोलके उस दीपक को गेट के बाहर अपने में गेट के बाहर चावल की धेरी के उपर स्थापित कर देना है और दोस्तों जब दीपक बड़ा हो जाई है दूसरे दिन सुबह उसमें जो आपने कोड़ी डाली है उसको आपने ले लिना है और अपने पर्स में या तिजोरी में रख लिना है दोस्तों एक बहुत ही अच्छू कूपाएं है जिस पर्स में और जिस अलमारी में कोड़ी रहती है पर्स यालमारी कभी भी खाली नहीं रहती है इसलिए आप इस कोड़ी को अवश्रे रखें और बाद में पूजा करने के बाद दीपक बड़ा होने के बाद में जरूर उखा के अपने घर में लेकर आए तो दोस्तों ये थी धन तेरस की पूजा विधी दोस्तों अगर आपको मारा वीडियो पसंद आयो तो आप इसे जरूर लाइक कीजिए और जितना हो सके उतना शेयर कीजिए ताकि इस आनकारी का फायदा अधिक से अधिक लोगों को मिल सके आप चेनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के बटन को दबाना बिलकुल न भिले आपके पूरे परिवार को धन तेरस की बहुत बहुत शुकाम नाए और दीपावली की धेरो शुकाम नाए